जै गुरुजी शुक्राना गुरुजी सारी संगत को जै गुरुजी ओम नमस्षिवाई शिवजी सदा सहाई ओम नमस्षिवाई गुरुजी सदा सहाई शिव पुरान का पांचवा अध्याई शिवलिंका रहसे एवं महत हो सूद जी कहते हैं हे शौनक जी श्रवन, कीर्टन और मनन जैसे साधनों को करना प्रतेक के लिए सुगम नहीं है इसके लिए योग्य गुरु और आचारे चाहिए गुरु मुख से सुनी गईवानी मन की शंकाओं को दग्द करती है गुरु मुख से सुने शिव तत्व द्वारा, शिव के रूप स्वरूप के दर्शन और गुनानु बाद में रसानु भूती होती है तबी भक्त कीर्टन कर पाता है यदि ऐसा करपाना संभव ना हो तो मौक्षारती को चाहिए कि वे बगवान शंकर के लिंग एवं मूर्ती की स्थापना करके रोज उनकी पूजा करे इसे अपना कर वे इस संसार सागर से पार हो सकता है संसार सागर से पार होने के लिए इस तरह की पूजा आसानी से भक्ति पूर्वक की जा सकती है अपनी शक्ति एवं सामार्थे के अनुसार धन राशी से शिवलिंग या शिवमूर्थी की स्थापना कर भक्ति भाव से उनकी पूजा करने चाहिए मंडप, गोपूर, तीर्थ, मठ एवं शेत्र की स्थापना कर उत्सब का आयोजन करना चाहिए तता पुश्प, धूप, वस्त्र, गंध, दीप, तता पुवा और तरह तरह के भोजन नेवैद के रूप में अर्पित करने चाहिए श्री शिवजी ब्रह्म रूप और निष्कल अर्थाद कला रहित भी है और कला सहित भी, मनुशे इन दोनों स्वरूपों की पूजा करते हैं शंकर जी को ही ब्रह्म पद्वी भी प्राप्थ है कलापूर्ण भगवान शिव की मूर्ती पूजा भी मनुशे द्वारा की जाती है और वेदो ने भी इस तरह की पूजा की आग्या प्रदान की है सनत कुमार जी ने पूचा हे नंदी केशवर पूर्व काल में उत्पन हुए लिंग बेट अर्थात मूर्ती की उत्पती के संबंद में आप हमें विस्तार से बताईए नंदी केशवर ने बताया मुनिशवर प्राचीन काल में एक बार ब्रह्मा और विष्णू के मध्धे युद हुआ तो उनके बीच स्तंब रूप में शिवजी प्रकट हो गए इस प्रकार उन्होंने पृत्वी लोग का संरक्षन किया उसे दिन से महादेव जी का लिंग के साथ साथ मूर्ती पूजन भी जगत में प्रचलित हो गया अन्य देवताओं की साकार अर्थात मूर्ती पूजा होने लगी जो की अभिष्ट फल प्रदान करने वाली है परंतु शिवजी के लिंग और मूर्ती दोनों रूप ही पूजनिय है यही पर पांचवा अध्याय समाप्त होता है जै गुरुजी शुक्राना गुरुजी